प्रश्न नंबर तीन सौ इक्यावन, निम्नलिखित वाक्य को पढ़िए तथा उसमें कारक के सही भेद को पहचानिए। तो कारक से संबंधित यहाँ पर हमारे सामने एक प्रश्न है। अभी हमें ये वाक्य पढ़ना है और इसमें जो कारक का सही भेद होगा यानी कि प्रकार होगा वो हमें पहचान कर बताना है। हे प्रभु मेरी इच्छा पूर्ण करो, तो इसमें कौन सा कारक होगा? पहला ऑप्शन है कर्ता कारक, दूसरा अधिकरण, तीसरा संबंध, चौथा अपादान कारक। तो इसमें कौन सा होगा? संबंध कारक। हे प्रभु मेरी इच्छा पूर्ण करो, तो यहाँ पर संबंध कारक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न नंबर तीन सौ बावन, भाववाचक संज्ञा बनाना है हमें। लड़कापन, लड़काई, लड़कपन, लड़काईपन। तो भाववाचक संज्ञा जो है इनमें से जो सबसे सही है ऑप्शन इसका बताता है या उदाहरण है वो ऑप्शन नंबर सी होगा लड़कपन, क्योंकि लड़कापन जैसे कोई शब्द नहीं बनाया जाता, ना लड़काई और लड़काईपन जैसा कोई शब्द नहीं बनाया जाता। लड़कपन जो है भाववाचक संज्ञा है और एक प्रॉपर शब्द है। प्रश्न नंबर तीन सौ तिरपन, सच्चरित्रता किस मूल शब्द से बना है? अब ये शब्द है हमारे पास, इसमें से मूल शब्द जो है वो निकालना है। इसमें हमारे पास उपसर्ग भी जुड़ा है और साथ ही प्रत्यय भी जुड़ा है और एक मूल शब्द भी है। तो आप देखेंगे चरित्र शब्द जो है वो एक मूल शब्द है, यहाँ पर सत उपसर्ग है, ता प्रत्यय है और इस तरीके से ये एक शब्द बनता है। तो हमारे पास मूल शब्द क्या हो गया? वो हो गया चरित्र। ऑप्शन नंबर बी सही है। प्रश्न नंबर तीन सौ चौवन, कौन सा शब्द बहुवचन है? अभी इसमें से कौन सा शब्द जो है बहुवचन है वो हमें बताना है। हम पिछले भी प्रश्नों में ये डिस्कस कर चुके हैं कि आपको किसी भी शब्द को बहुवचन है, एक वचन है, लिंग है, पुल्लिंग है, कैसे पता कर सकते हैं। आप इससे रिलेटेड एक सेंटेंस बनाएंगे और सेंटेंस बनाने के बाद आप इसको बड़ी इजी वे में पता कर सकते हैं कि इसका लिंग क्या है या फिर वचन क्या है। तो बहुवचन शब्द जो है इसमें से कौन सा है? तो बहुवचन शब्द जो है वो है प्राण शब्द। प्रश्न नंबर तीन सौ पचपन, निम्नलिखित में कौन सा शब्द जो है वो पुल्लिंग है? कपट, सुंदरता, मूर्खता, निद्रा। ऐसे ही आप इसके लिए भी कर सकते हैं। पुल्लिंग कैसे पहचानना है? ऑप्शन नंबर ए जो है वो यहाँ पर पुल्लिंग शब्द है। प्रश्न नंबर तीन सौ छप्पन, गीदड़ का स्त्रीलिंग क्या होगा? गीदड़ का स्त्रीलिंग हमें बताना है। गीदड़िन, गीदड़नी, मूर्खता या फिर निद्रा। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर ये तो बहुत ही गलत तरीके के शब्द बने हुए हैं और निद्रा तो बिल्कुल भी इस जोन में ही नहीं आ रहा है। और तो गीदड़ का जो स्त्रीलिंग होगा वो होगा मूर्खता। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं हम।
प्रश्न नंबर तीन सौ सत्तावन, किस वाक्य में अपादान कारक है? राम ने रावण को तीर से मारा, मोहन से अब सहा नहीं जाता, हिमालय से गंगा निकलती है, चाकू से फल काटो। तो ऑप्शन नंबर सी, हिमालय से गंगा बहती है। तो अपादान का जो आ, कारक चिन्ह है वो है ये। अब जहां पर चीजें अलग होती हैं, हिमालय से गंगा निकलती है, वहां पर से का जब प्रयोग होता है तो वो अपादान कारक आता है वहां पर। प्रश्न नंबर तीन सौ अट्ठावन, हिंदी में शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है? यानी जो शब्द होते हैं उसका जो लिंग है या फिर वचन है, हमने जो डिस्कस किया है कि आ, किस तरीके से पता किया जाता है, तो लिंग निर्धारण किसके आधार पर किया जाता है? तो संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया या फिर प्रत्यय, तो वो संज्ञा के आधार पर किया जाता है। प्रश्न नंबर तीन सौ उनसठ, निम्नलिखित में भाववाचक संज्ञा कौन सी है? इसमें जो चार शब्द दिए हैं इनमें से जो भाववाचक संज्ञा है वो बताना है। शत्रुता, वीर, मनुष्य, गुरु। तो ऑप्शन नंबर ए जो है शत्रुता शब्द वो भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत शामिल होता है। प्रश्न नंबर तीन सौ साठ, निम्नलिखित शब्दों में से स्त्रीलिंग शब्दों का चयन करना है हमें। अपराध, अध्याय, स्वदेश, स्थापना। अब इससे रिलेटेड हमें एक सेंटेंस बनाना है जिसके जरिए आप पहचानेंगे कि स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है। स्थापना शब्द जो है वो स्त्रीलिंग है। आज यहाँ स्थापना की गई है, बहुत ही साधारण सा आप सेंटेंस बनाएंगे तो भी आपको समझ में आएगा, यहाँ स्थापना की गई है। तो इस तरीके से स्त्रीलिंग शब्द जो है पता लगता है सेंटेंस से, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर तीन सौ इकसठ, अर्थ के विचार से संज्ञा कितने प्रकार के होते हैं? चार, पाँच, छः या सात। तो अर्थ के आधार पर जो है वो संज्ञा जो है वो पांच प्रकार के होते हैं। प्रश्न नंबर तीन सौ बासठ, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है? व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या है? जो स्पेसिफिकली आपको किसी नाम के साथ यहाँ पर आ, कहीं पे भी आपको डिस्कस किया जाए वो व्यक्तिवाचक संज्ञा में आ जाता है। गाय, पहाड़, यमुना, आम। तो यमुना नदी जो है वो व्यक्तिवाचक संज्ञा में आ जाएगा, क्योंकि नदियां तो बहुत होती हैं लेकिन कौन सी नदी की बात हो रही है उसके नाम के साथ ये यहाँ पर पेश हुआ है, तो इसलिए ये यमुना नदी जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा में आ जाएगा। प्रश्न नंबर तीन सौ तिरसठ, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है वो जातिवाचक संज्ञा नहीं है? जातिवाचक संज्ञा यानी कि तीन ऑप्शन जो है वो जातिवाचक संज्ञा में होंगे और एक नहीं है, तो नहीं वाला हमें बताना है। जवान, बालक, सुंदर, मनुष्य। तो सुंदर जो है वो एक गुण है और ये जातिवाचक संज्ञा में नहीं आता है। प्रश्न नंबर तीन सौ चौसठ, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है भाववाचक संज्ञा नहीं है? तीन ऑप्शन जो है वो भाववाचक संज्ञा है, एक नहीं है। मिठाई, चतुराई, लड़ाई, उतराई। तो ऑप्शन नंबर ए मिठाई जो है एक चीज है, तो और ये सब जो क्या है ये भाव है, भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं, तो इसलिए ये नहीं होगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर तीन सौ पैंसठ, कौन सा शब्द जो है वो जातिवाचक संज्ञा है? तो जातिवाचक संज्ञा कौन सा है? लड़का, सेना, श्याम, दुख, अब आप देखेंगे कि दुख जो है एक भाव है और श्याम जो कि व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएगा, क्योंकि ये एक व्यक्ति है और व्यक्ति वस्तु स्थान का नाम जो है संज्ञा है, लेकिन यहाँ पर नाम के साथ पेश हुआ है तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा में आ जाएगा। तो अब आप देखेंगे कि यहाँ पर तो ये भी नहीं है ऑप्शन, ये व्यक्तिवाचक संज्ञा में आ गया और जातिवाचक में क्या आएगा, लड़का आ जाएगा, क्योंकि कौन सा लड़का है, एक समूह को यहाँ पर वो इंडिकेट कर रहा है, तो ये एक जातिवाचक संज्ञा में आ जाएगा और ये समूह में आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न नंबर तीन सौ छियासठ, कौन सा शब्द जो है वो स्त्रीलिंग है? सहारा, सूची पत्र, सियार, परिषद। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो स्त्रीलिंग में शामिल होता है। इससे रिलेटेड आप एक सेंटेंस बनाएंगे और सेंटेंस बनाने के बाद आप बहुत ही आसानी से पहचान जाएंगे कि ये स्त्रीलिंग है या फिर पुल्लिंग है। प्रश्न नंबर तीन सौ सड़सठ, नेत्री शब्द का पुल्लिंग रूप क्या है? नेत्री जो है एक स्त्रीलिंग शब्द है और इसका पुल्लिंग शब्द हमें बताना है। तो नेत्री का नेता, नेत्र, नेतिन, नेताइन, ये दोनों ही तो ऑप्शन बिल्कुल गलत है। नेत्र ऐसा कोई शब्द नहीं है, नेता जो है ये इसका पुल्लिंग शब्द हो जाएगा। प्रश्न नंबर तीन सौ अड़सठ, कारक के कितने भेद होते हैं? ये हम ही सब, हम सबको मालूम है, आठ भेद होते हैं। प्रश्न नंबर तीन सौ उनहत्तर, के लिए किस कारक का चिन्ह है? यानी कारक में कौन सा प्रकार है जिसमें के लिए जो है उसका सूचक चिन्ह होता है? कर्म, संप्रदान, संबंध या फिर अपादान। तो संप्रदान में के लिए शब्द का प्रयोग होता है। प्रश्न नंबर तीन सौ सत्तर, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, इस वाक्य में से किस कारक का चिन्ह है? तो ये अपादान का है, जिसको हम पहले भी पढ़ चुके हैं। वृक्ष से पत्ते गिर रहे हैं, तो यहाँ पर जो से है वो अलगाव को पेश कर रहा है। जहां अलगाव को पेश किया जाता है उस से को हम अपादान से जोड़ते हैं। प्रश्न नंबर तीन सौ इकहत्तर, वृक्ष पर पक्षी बैठे हैं, इस वाक्य में पर कौन सा कारक है? ये जो पर है ये कौन से कारक में आता है? कर्म, संप्रदान, अधिकरण, अपादान। तो ये अधिकरण में आता है। तो अधिकरण में आप याद रखेंगे कि उसका सूचक चिन्ह जो है पर है। प्रश्न नंबर तीन सौ बहत्तर, वह घर से बाहर गया, इस वाक्य में से कौन सा कारक है? अब यहाँ पर फिर से एक से आया, कर्ता, कर्म, करण या अपादान। तो ये अपादान होगा, क्योंकि हमने पहले भी पढ़ा है जो से शब्द है जब वो अलगाव को पेश करता है, अब वो घर से निकलकर बाहर जा रहा है, तो यहाँ पर जो से है वो अपादान को दिखाएगा। प्रश्न नंबर तीन सौ तिहत्तर, चारपाई पर भाई साहब बैठे हैं। अब यहाँ पर इस वाक्य में चारपाई शब्द जो है वो किस कारक में है? करण, संप्रदान, संबंध या अधिकरण। तो ये अधिकरण में है।
अब कैसे? क्योंकि ये जो पर का इस्तेमाल हुआ है, कहीं ना कहीं आप देखेंगे इससे जुड़ा हुआ किस तरीके से चारपाई जो है वो जुड़ा हुआ है अधिकरण के सेंस में है, तभी तो इसका इस्तेमाल करते हुए जो है हम सेंटेंस को कंप्लीट करते हैं, वाक्य को पूरा करते हैं और अर्थ उसका संपूर्ण रूप से निकलता है। तो यहाँ पर ये अधिकरण कारक से संबंधित है। प्रश्न नंबर 374, निम्नलिखित शब्दों में सदा स्त्रीलिंग वाला शब्द कौन सा है? यानी जो सदैव स्त्रीलिंग ही रहता है वो कौन सा शब्द है? पक्षी, बाज, मकड़ी, गेंडा। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमेशा जो है एक स्त्रीलिंग शब्द रहने वाला शब्द है। प्रश्न नंबर 375, व्याकरण की दृष्टि से प्रेम शब्द क्या है? यानी प्रेम शब्द जो है व्याकरण की दृष्टि से कैसा शब्द है? भाववाचक संज्ञा, विशेषण, क्रिया या फिर अव्यय। तो ये एक भाववाचक संज्ञा है। प्रश्न नंबर 376, निम्नलिखित संज्ञा विशेषण जोड़ी में कौन सा सही नहीं है? यानी संज्ञा विशेषण की यहाँ पर शब्दों की जोड़ी बनाकर दी है, कौन सा ऑप्शन है जिसमें संज्ञा विशेषण की जोड़ी नहीं है? विष विषैला, पिता पैतृक, आदि आदिम, प्रांत प्रांतिक। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो गलत हो जाएगा यहाँ पर, जो कि संज्ञा विशेषण की जोड़ी में नहीं आएगा। प्रश्न यानी कि ये शब्द जो है संज्ञा और ये विशेषण, ये एक यहाँ पर समूह बनाकर दिया गया है, तो ये सारे के सारे जो है संज्ञा में आ रहे हैं और ये विशेषण में आ रहे हैं, पर ये ऑप्शन नहीं आ रहा। प्रश्न नंबर 377, कवि का स्त्रीलिंग क्या होगा? कवयित्री, कवित्री, कवयित्री, कवियित्री। अब आप देखेंगे ये दोनों तो बिल्कुल ही गलत शब्द हैं। अब इनमें डिफरेंस आप देखेंगे, यहाँ पर वा में मात्रा है, यहाँ पर नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही स्पेलिंग है इसकी, कवि का स्त्रीलिंग जो शब्द है वो ये होगा। प्रश्न नंबर 378, हिंदी भाषा में वचन कितने प्रकार के होते हैं? 3, 2, 4 या फिर 5। तो हिंदी भाषा में जो वचन है वो होते हैं 2 प्रकार के। प्रश्न नंबर 379, लिंग की दृष्टि से दही क्या है? यानी दही का लिंग क्या है यहाँ पर? स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, नपुंसकलिंग या उभयलिंग। तो ये है पुल-, पुल्लिंग। कैसे? दही खट्टा है, अब खट्टा है, खट, दही खट्टी है, बहुत लोग बोलते हैं लेकिन वो सही सेंटेंस नहीं है, दही खट्टा है, तो ये पुल्लिंग में आ जाता है। तो आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 380 के साथ। संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द को क्या कहते हैं? सर्वनाम, विशेषण, क्रिया या अव्यय। संज्ञा क्या है? किसी वस्तु, स्थान, इन सब का जो नाम है, किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान का जो नाम है वो सब संज्ञा है। या फिर आप आम भाषा में बोल लीजिए, किसी भी नाम को हम संज्ञा बोल सकते हैं। तो उसकी जगह पर जब किसी दूसरे व्याकरणिक नियम का प्रयोग होता है तो वो कौन सा व्याकरणिक नियम होता है? सर्वनाम होता है। अगर आपको इससे रिलेटेड जो है जानकारी नहीं है तो आप चैनल पर वीडियो देख सकते हैं, इस व्याकरणिक नियम को क्लियर कर सकते हैं। बाकी भी आपको चैनल पर मिल जाएंगे व्याकरणिक नियम। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 381 के साथ। निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में सर्वनाम का अशुद्ध प्रयोग हुआ है? यानी सर्वनाम का प्रयोग हुआ है लेकिन गलत तरीके से हुआ है, वो सेंटेंस में पहचानना है। वह स्वयं यहाँ नहीं आना चाहती।
आपके आग्रह पर मैं दिल्ली जा सकता हूँ। मैं तेरे को एक घड़ी दूंगा, मुझे इस बैठक की सूचना नहीं थी। तो मैं तेरे को एक घड़ी दूंगा, यहाँ पर गलत तरीके से सर्वनाम का प्रयोग हुआ है, तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा यहाँ पर। प्रश्न नंबर तीन सौ बयासी, मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? तो जो मुझे शब्द है वो कैसा सर्वनाम है? उत्तम, मध्यम, अन्य या इनमें से कोई भी नहीं। तो ये उत्तम पुरुष में आता है। प्रश्न नंबर तीन सौ तिरासी, सर्वनाम के कितने प्रकार हैं? चार, पाँच, छः या सात। तो सर्वनाम के छह प्रकार होते हैं। प्रश्न नंबर तीन सौ चौरासी, निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? निश्चयवाचक नाम से ही पता चल रहा है, जहाँ पे निश्चितता का पता लगता हो उस सर्वनाम का क्या, कुछ, कौन, यह है। तो निश्चयवाचक सर्वनाम यह है, जिसे हम इंडिकेट करते हैं कि हाँ यही चीज़ है, लेकिन कौन, कुछ, ये सब प्रश्नवाचक है जिसमें जानकारी पहले से ही नहीं है, ये वैसे ही क्वेश्चन मार्क्स के साथ है, तो निश्चय तो इसके साथ नहीं हो सकता। तो ऑप्शन नंबर डी सही है। प्रश्न नंबर तीन सौ पिचासी, इनमें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? अनिश्चय जिसकी निश्चितता ना हो, तो कौन, जो, कोई, वह। तो इनमें तो आप देखेंगे कि कौन, जो, कोई, वह। अब एक एक शब्द देखेंगे। अनिश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? कोई, कोई जो है कौन है इसकी कोई जानकारी नहीं है, इस वजह से इसमें अनिश्चितता है। प्रश्न नंबर तीन सौ छियासी, ये घोड़ा अच्छा है, इस वाक्य में यह क्या है? यहाँ पर यह शब्द जो है वो क्या है? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, सार्वनामिक विशेषण। तो ये क्या है? सर्वनाम है। प्रश्न नंबर तीन सौ सत्तासी, इनमें से संबंध सर्वनाम कौन सा है? कोई, कौन, जो, वह। तो वह शब्द जो है वो संबंध सर्वनाम है। प्रश्न नंबर तीन सौ अट्ठासी, संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? संज्ञा की और सर्वनाम की जो विशेषता बताते हैं उसे क्या कहते हैं? विशेषण, विशेष्य, क्रिया या अव्यय। तो विशेषा विशेषता बताने का काम विशेषण ही करते हैं और जिनकी विशेषता बताई जाती है उसे विशेष्य कहा जाता है। इन सब की चर्चा भी जो है चैनल पर मौजूद है, हिंदी ग्रामर के सेक्शन में आप देख सकते हैं इन सारे ग्रामर पॉइंट्स को। प्रश्न नंबर तीन सौ नवासी, विशेषण के कितने प्रकार होते हैं? तीन, चार, पाँच या फिर छह। तो विशेषण के चार प्रकार होते हैं। प्रश्न नंबर तीन सौ नब्बे, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द जो है वो विशेषण है? सच्चा, शीतलता, नम्रता, मिठास। तो सच्चा जो है वो एक विशेषण शब्द है। और बाकी आप देख सकते हैं ये कौन से हैं, आप इसको भी देखें, प्रैक्टिस करें, इससे आपकी बहुत अच्छी प्रैक्टिस होगी। आप देख सकते हैं शीतलता, नम्रता, मिठास, ये भी जो है किसी ना किसी व्याकरणिक नियम के अंतर्गत आने वाले शब्द हैं। आप बताएंगे कि ये कौन से व्याकरणिक नियमों के अंतर्गत आते हैं। प्रश्न नंबर तीन सौ इक्यानवे, निम्नलिखित वाक्य में कुछ शब्द जो है वो विशेषण है, उसका भेद छांटिए। कुछ बच्चे कक्षा में शोर मचा रहे थे। तो निम्नलिखित वाक्य में जो कुछ शब्द है, अब ये वाक्य है, इसमें जो कुछ शब्द है वो क्या बता, शब्द जो है वो विशेषण है, वो विशेषण का कौन सा भेद है? गुणवाचक, अनिश्चित, परिमाण परिमाणवाचक। परिमाणवाचक जो है वो नापतौल से संबंधित होता है। सार्वनामिक विशेषण है।
या अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण है? तो ये एक अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण है। संख्या भी की जानकारी नहीं है, लेकिन बच्चों की बात की जा रही है तो क्लास में एक कुछ काउंटेबल बच्चे ही होते हैं, लेकिन यहाँ पर अनिश्चित शब्द होने की वजह से ये आ, आप दे सकते हैं कुछ शब्द जो है वो अनिश्चितता को बता रहा है। प्रश्न नंबर तीन सौ बयानवे, आलस्य शब्द का विशेषण क्या होता है? आलस्य जो शब्द है उसका विशेषण क्या होगा? आलस, अलस, आलसी, आलसीपन। तो आलसी जो है इसका विशेषण होगा। प्रश्न नंबर तीन सौ तिरानवे, इनमें से गुणवाचक विशेषण कौन सा है? तो गुणवाचक विशेषण बताना हमें चौगुना, नया, तीन, कुछ। तो नया शब्द जो है वो गुणवाचक है। नया, पुराना, सुंदर, गंदा, ये सारे जो है गुण में आते हैं, चाहे नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो। प्रश्न नंबर तीन सौ चौरानवे, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है? विशेषण शब्द बताना है। मात्र, खर्च, निपट, चुपचाप। तो निपट जो है वो एक विशेषण शब्द है। प्रश्न नंबर तीन सौ पचानवे, मानव शब्द में से विशेषण बनेगा, यानी मानव का जो विशेषण बनेगा वो क्या होगा? मानव का मनुष्य, मानवीकरण, मानवता या मानवीय। तो मानवीय जो है ये एक विशेषण है। प्रश्न नंबर तीन सौ छियानवे, उत्कर्ष का विशेषण क्या होगा? उत्कर्ष शब्द का विशेषण क्या होगा? अपकर्ष अपोजिट है, अवकर्ष, उत्कृष्ट, उत्कीर्ण। तो उत्कृष्ट जो है ये इसका विशेषण बन जाएगा। प्रश्न नंबर तीन सौ सत्तानवे, आदर शब्द से विशेषण बनेगा। आदर से क्या विशेषण बनेगा? आदरकारी, आदरपूर्वक, आदरणीय या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो विशेषण बनेगा वो बनेगा आदरणीय। प्रश्न नंबर तीन सौ अट्ठानवे, आदर शब्द से विशेषण बनेगा, वही प्रश्न रिपीट हो गया है तो आदरणीय बनेगा। प्रश्न नंबर तीन सौ निन्यानवे, संस्कृति का विशेषण होगा। संस्कृत, सांस्कृति, संस्कृति या सांस्कृतिक। तो सांस्कृतिक जो है इसका विशेषण शब्द होगा। प्रश्न नंबर चार सौ, पशु शब्द का विशेषण क्या होगा? पाश्विक, पशुत्व, पशुपति या फिर पशुता। तो पशु।